Hello guys, my name is Pawan Nagar and in this video हम आपसे बात करेंगे जनरल पैथो के ऊपर एंड जनरल, जनरल पैथो में भी हम आपसे बात करेंगे इंजरी के ऊपर, Cell Injury के ऊपर एंड Cell Injury में भी हम बात करेंगे आपसे cell injury due to free radical, कि फ्री रेडिकल्स कैसे Cell Injury करते हैं। देखिए Cell Injury के बहुत सारे रीजन्स हैं, उसमें से हम ओनली एक रीजन को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है कि Free Radical से कैसे Cell Injury होती है। और हाँ देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इससे प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं इसी हेडिंग से। ओके एंड हाँ तो देखिए ये हमारा टॉपिक हो गया cell injury due to free radical. अब देखिए इस पर पहली बात तो ये कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे प्रीवियस ईयर एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। ओके तो देखिए अभी हम यहाँ पर पूरा एक चार्ट बनाएंगे और उसी एक चार्ट के अंदर सारा का सारा आपका ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। अब देखिए देखिए Cell Injury के बहुत सारे रीजन्स होते हैं, लेकिन हम पर्टिकुलर एक रीजन की बात कर रहे हैं कि फ्री रेडिकल्स के कारण कैसे Cell Injury होती है। तो देखिए मैं यहाँ Free Radical को रेड से अंडरलाइन कर रहा हूँ, मतलब कि अब पहले हमें पढ़ना पड़ेगा कि Free Radical बनते कैसे हैं, हम Free Radical को मतलब Free Radical बनते कैसे हैं। ओके अब Free Radical बन गए तो उनको हटाए कैसे, क्यों? क्योंकि हमने बोला ना फ्री रेडिकल्स हमारे Cell Injury करते हैं, तो ऑफकोर्स उनको हटाना ज़रूरी है। तो सबसे पहले तीन पॉइंट देखेंगे, मतलब कि Free Radical बनते कैसे हैं, बन अगर बन गए तो उनको हटाए कैसे, और अगर बन गए हटे भी नहीं तो वह कैसे Cell Injury करते हैं या फिर सेल पर उनका क्या इफेक्ट होता है वो पढ़ेंगे। तो टोटल तीन पॉइंट हो गए किसके, फ्री रेडिकल्स के ऊपर, या फिर बोल दीजिए cell injury due to free radicals. तीन पॉइंट कौन से? सबसे पहले पॉइंट पे बात करेंगे प्रोडक्शन, कि हमारे Free Radical बनते कैसे हैं। मैं ओनली फ्री रेडिकल्स की बात कर रहा हूँ। उसके बाद सेकंड पॉइंट पे देखेंगे हम रिमूवल। प्रोडक्शन में थोड़ा ज़्यादा गैप देना क्योंकि इसमें और भी पॉइंट आएंगे आगे। रिमूवल कि अगर Free Radical बन गए तो ऑफकोर्स हमें इनको रिमूव करना पड़ेगा ताकि ये Cell Injury ना करें, तो इनको हटाना कि हम Free Radical को कैसे हटाएंगे। एंड थर्ड पॉइंट होगा कि अगर ये हटे नहीं, कुछ Free Radical हमारे बॉडी के अंदर बच गए तो फिर उनका हमारी बॉडी की सेल्स पर क्या इफेक्ट होगा। तो थर्ड पॉइंट के अंदर देखेंगे इनका इफेक्ट। ओके तो इन तीन पॉइंट के अंदर हम cell injury due to free radical इस टॉपिक को कवर करेंगे। और देखिए वहीं हर चीज़ मतलब स्टेप वाइज स्टेप होगी, मतलब यूँ नहीं कि हम कहीं से भी कोई टॉपिक डाल देंगे, कोई पॉइंट डाल देंगे, सारा एकदम सीक्वेंस से होगा। उसके बाद देखिए हमारा मेन फोकस है इन तीन टॉपिक्स पर, सॉरी इन तीन पॉइंट्स पर। अब देखिए जो प्रोडक्शन है कि बनते कैसे हैं, तो ऑफकोर्स यूँ थोड़ी होगा कि एक ही चीज़ से बनते होंगे। तो देखिए प्रोडक्शन के अंदर टोटल हम सिक्स पॉइंट पढ़ेंगे कि छः मतलब प्रोडक्शंस मतलब कि बनते कैसे हैं। तो इसके अंदर टोटल सिक्स पॉइंट पढ़ेंगे कि रेडिएशन से कैसे हमारे Free Radical बनते हैं। सबसे पहला पॉइंट होगा हमारे पास रेडिएशन।
सेकेंड पॉइंट होगा हमारे पास oxidation reduction reaction, oxidation D A T oxidation reduction reaction, okay, कि रेडिएशन से कैसे Free Radical बनते हैं, फ्री Free Radicals का प्रोडक्शन होता है। ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन या फिर बोल दीजिए रेडॉक्स रिएक्शन, रेडॉक्स रिएक्शन से कैसे Free Radical का प्रोडक्शन होता है। एंड थर्ड देखेंगे by radiation, sorry by transition metal, T R A N S I T I O N, transition metal. देखिए ट्रांजिशन मेटल वही है जो आप पढ़ते हो ना, आपने अगर केमिस्ट्री में पढ़ा हो ट्वेल्थ में पढ़ते हो ना, S block, P block, D block, periodic table, तो पीरियोडिक टेबल में होती है ना ट्रांजिशन टेबल, पीरियोडिक टेबल के अंदर होती है ना ट्रांजिशन मेटल्स, वही हम बात कर रहे हैं। ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शंस, ये भी हम केमिस्ट्री वाली ही बात कर रहे हैं जो आपको, जो आप ट्वेल्थ में पढ़ते हो। रेडिएशंस, देखिए रेडिएशंस आपको पता ही होगा, ionisation, non ionization radiations like X-rays, UV rays. देखिए अभी हम अंदर अंदर बात करेंगे कि रेडिएशंस में भी क्या क्या पॉइंट काम के हैं, मतलब इन जो जो पॉइंट लिख रहा हूँ इनमें भी क्या क्या पॉइंट काम के हैं वो हम आगे बताएंगे आपको। तो हम बोले प्रोडक्शन में सिक्स पॉइंट बताएंगे कि छः तरह से हमारा छः मेन रीजन है जिनसे हमारे Free Radical का प्रोडक्शन हो सकता है। Then हमारा फोर्थ होगा enzymatic metabolism of exogenous chemical, enzymatic metabolism of exogenous chemical, मतलब बाहर से कोई केमिकल है वो हमारी बॉडी में गया और उसका एंजाइमेटिक मेटाबॉलिज्म हो गया और उसके एंजाइमेटिक मेटाबॉलिज्म मेटाबॉलिज्म से क्या बन गए, Free Radical बन गए एक्सोजिनस। अब एक्सोजिनस सब्सटेंस क्या हो सकता है? ऑफ कोर्स कोई केमिकल हो सकता है, कोई ड्रग हो सकती है। Exogenous, exo G E N O U S, exogenous chemical या ड्रग। तो these are four, six बताएंगे, one two three four. And हमारे पास फिफ्थ पॉइंट होगा ड्यूरिंग इन्फ्लामेशन। देखिए एक पूरा चार्ट बनेगा, पूरे चार्ट में आपको एकदम सीक्वेंस से स्टेप वाइज समझ में आएगा। और वहीं एक बार चार्ट बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन वही कि अगर एक बार चार्ट बन गया ना तो यूँ समझ लीजिए आपका लाइफ टाइम का काम हो गया, और फिर आप एग्जाम टाइम पर भी पाँच से दस मिनट के अंदर पूरा रिवीजन कर लेंगे। तो during inflammation, I N inflammation, आपने पता होगा ड्यूरिंग इन्फ्लामेशन क्या होता है, जब हमारी ल्यूकोसाइट्स लाइक बोल दीजिए डब्ल्यूबीसी, मैक्रोफेज एंड न्यूट्रोफिल होते हैं, डब्ल्यूबीसी मैक्रोफेज एंड न्यूट्रोफिल जो फेगोसाइटोसिस करती है, तो ऑफकोर्स वो फेगोसाइटोसिस कैसे करती है, Free Radical का प्रोडक्शन करके। Okay, and last and final point हमारा होगा नाइट्रिक ऑक्साइड, एनओ। देखिए नाइट्रिक ऑक्साइड की अगर आपने स्ट्रक्चर देखी हो तो ये खुद ही एक हमारा Free Radical है, तो this is nitric oxide. Okay, तो इन सिक्स पॉइंट के अंदर हम देखेंगे कि Free Radicals का प्रोडक्शन कैसे होता है, Free Radical बनते कैसे हैं। ओके, और देखिए इन सिक्स पॉइंट में से भी ईच पॉइंट की हम डिटेल से बात करेंगे। डिटेल से मतलब कि जो जो काम की बातें हैं उनको लिखेंगे। उसके बाद देखिए रिमूवल, चलो ठीक है हमारे बॉडी के अंदर Free Radicals बन गए, अब क्या कर सकते हैं, बन गए तो अब हम ऑफकोर्स हमें इन्हें हटाना पड़ेगा ताकि ये हमारी सेल को डैमेज ना करे, Cell Injury ना करे। तो हटाने के लिए देखिए हम इनको दो तरह से हटा सकते हैं, हम इन्हें एंजाइम्स के थ्रू भी हटा सकते हैं, रिमूवल बाय एंजाइम्स, या फिर हमारे पास सेकंड चांस है हम इन्हें नॉन एंजाइम्स के थ्रू भी हटा सकते हैं, मतलब जो एंजाइम्स नहीं है लेकिन हमारे Free Radical का रिमूवल कर रहे हैं बाय नॉन एंजाइम्स। तो अब हम इन्हें दो तरह से हटाएंगे। अब देखिए बाय एंजाइम्स की ऐसे कौन कौन से एंजाइम हैं जो कि Free Radical को हटाते हैं। तो देखिए इसके अंदर हम टोटल तीन एंजाइम पढ़ेंगे। तीन एंजाइम कौन से हैं, कैटलेज, सेकंड में पढ़ेंगे हम सुपर ऑक्साइड डाईम्यूटेज, एस से सुपर ऑक्साइड, डी से डाईम्यूटेज, सुपर ऑक्साइड डाईम्यूटेज एंड तीसरा होगा हमारे पास G P X, glutathione peroxidase. Okay, तो ये तीन एंजाइम्स पढ़ने हैं जो कि हमारे Free Radical के रिमूवल, Free Radical को रिमूव करते हैं बॉडी से। And by non enzymes, non enzymes में भी आगे हम पढ़ेंगे दो टाइप से कि नॉन एंजाइम्स कौन से, लाइक एंटीऑक्सीडेंट, आपने पता होगा ना आप एंटीऑक्सीडेंट ड्रग्स लेते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स में क्या आएगा, लाइक विटामिन सी, आप पता होगा कि विटामिन सी एक एंटीऑक्सीडेंट होता है, like glutathione. Okay, antioxidant. And second में क्या पढ़ेंगे हम, प्रोटीन्स। ओके, ये हो गए। तो रिमूवल में दो पॉइंट, एंजाइम में तीन पॉइंट, इसमें भी दो पॉइंट। एंड फिर हम एंटीऑक्सीडेंट में भी आगे पॉइंट्स पढ़ेंगे कि कौन कौन से एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, कौन कौन सी प्रोटीन्स होती है। तो देखिए ये अभी हम ओवरव्यू दे रहे हैं कि हमें इन इन पॉइंट्स के अंदर Free Radical से हमारी Cell Injury की, Free Radical से कैसे Cell Injury होती है उनको, मतलब किन किन हम अभी बात कर रहे हैं बस मेन मेन पॉइंट्स की कि किन किन Free Radical से हमारी Cell Injury होती है। एंड इफेक्ट की, चलो ठीक है बन भी गए, रिमूवल भी हो गया, लेकिन कुछ बचे रह गए Free Radicals, तो वह हमारी बॉडी के सेल्स पर क्या इफेक्ट करेंगे। तो देखिए इफेक्ट्स में हम पढ़ेंगे मेन मेन इफेक्ट्स की क्या क्या मेन मेन इफेक्ट्स होते हैं। तो तीन इफेक्ट पढ़ेंगे कि Free Radical हमारी सेल मेम्ब्रेन को डैमेज कर सकते हैं, मेम्ब्रेन डैमेज, सेकंड में पढ़ेंगे प्रोटीन डैमेज एंड थर्ड में पढ़ेंगे डीएनए डैमेज। कि Free Radical इन तीन चीज़ों को डैमेज करके हमारी Cell Injury कर सकते हैं। ओके, तो ये एक आपके पास आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, तो देखिए ये आपके पास एकदम ओवरव्यू था पूरा का पूरा कि Free Radicals जैसे cell injury due to Free Radicals, इसके क्या क्या पॉइंट्स हैं, किन किन पॉइंट्स के अंदर हमें इन्हें पढ़ना है, किन किन पॉइंट्स के अंदर हमें Free Radical से Cell Injury पढ़ना है। और देखिए अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि रेडिएशंस के क्या क्या, क्या मतलब जो ये सारे पॉइंट्स बताए हैं इनमें भी क्या क्या काम की बातें हैं वो बताएंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। बाय। और हाँ, एक बात और, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करना।